नमस्कार दोस्तों, पादपों में दो विशेष प्रकार के संवहन उत्तक पाए जाते हैं जिनका नाम जाइलम और फ्लोएम है। तो हमें ये जानकारी होना चाहिए कि इन जाइलम और फ्लोएम का क्या कार्य होता है। दोस्तों, जाइलम और फ्लोएम संवहन उत्तक होते हैं। संवहन उत्तक का मतलब होता है कि ये ऐसे उत्तक होते हैं जो पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने ले जाने का कार्य करते हैं। जाइलम जो है वो जल और खनिज लवणों का संवहन करता है, यानी कि पेड़ पौधे की जड़ों से जल और खनिज लवणों को पत्तियों तक ले जाने का कार्य ये जाइलम करता है। और फ्लोएम जो होता है वो भोजन को पेड़ के विभिन्न भागों तक पहुंचाने का कार्य करता है।